हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोगों का प्रिपरेशन बहुत मज़ेदार चल रहा होगा। अब एक चीज़ जो मैं बच्चों को देख रहा हूँ, बच्चे बोल रहे हैं सर पढ़ तो हम बहुत रहे हैं, प्रैक्टिस भी बहुत कर रहे हैं, बट बड़ा टेंशन हो रहा है। आ, ऐसा लग रहा है कि सब कुछ भूल गए हैं। बाबा सब बच्चों को ऐसा ही लग रहा है, बहुत सारे बच्चों को ऐसा लग रहा है इनफैक्ट। और ये एक नॉर्मल फेनोमेना है कि एग्जाम के पहले ऐसा लगता है कि हमने सब कुछ पढ़ लिया है, सब कुछ प्रैक्टिस कर लिया है, फिर भी सब कुछ भूल रहे हैं। टेंशन लेने की एग्जाम ज़रूरत नहीं है। हमने बहुत मेहनत की है, हमने बहुत प्रैक्टिस किया है एंड ट्रस्ट मी एग्जाम मज़ेदार जाने वाला है। ठीक है, अब एक छोटा सा रिक्वेस्ट जो बच्चों से आ रहा था कि सर रूल नंबर सिक्स जो बैगेज का रूल्स है वो एक बार अगर आप पढ़ा दो तो फटाफट समझ में आ जाएगा और एग्जाम में इजी हो जाएगा। लास्ट एग्जाम में इस पे एक क्वेश्चन आया था तो बच्चों ने बोला सर ट्रांसफर ऑफ रेजिडेंसी जो रूल है वो एक क्विक समरी की तरह अगर आप बता दें, तो मैंने एक नोट बनाया है। ये नोट कहाँ मिलेगा? ramesh soni डॉट कॉम जाइए, ramesh soni डॉट कॉम में free resources में टैब है, free resources का टैब में आप क्लिक करोगे तो आपको free resources में ले जाया जाएगा। CA final November 24 slash May 24 folder में जाइएगा, उसमें आपको ये बैगेज रूल्स का एक नोट मिल जाएगा। सर टेक्स्ट बुक से पढ़ ले क्या? नहीं बाबा, टेक्स्ट बुक से मत पढ़िएगा, उसमें एक छोटा सा मिस्टेक है, तो आप यही डाउनलोड करके ही पढ़िएगा। ठीक है सर, डन है। चलिए डन सर, तो आ जाइए ट्रांसफर ऑफ रेजिडेंसी रूल पढ़ते हैं। सुनिए, मैं पूरा बैगेज रूल्स नहीं पढ़ा रहा हूं, बैगेज के रूल्स ऑलरेडी जो रिवीजन वीडियो अपलोडेड है उसमें से आप देख सकते हो। रूल नंबर थ्री और रूल नंबर फोर में जो आपको जनरल फ्री अलाउंस दिया जाता है वो अलाउंस तो आपको दिया जाएगा ही, लेकिन ट्रांसफर ऑफ रेजिडेंसी रूल क्या बोलता है, अगर समझ लीजिए आप अब्रॉड में कोई प्रोफेशन कर रहे थे और अब आप अपना रेजिडेंस वापस इंडिया में शिफ्ट कर रहे हो कि अब मैं जा रहा हूं, मैं छोड़ के जा रहा हूं, बाय बाय बोल के जा रहा हूं, अब मैं इंडिया शिफ्ट हो रहा हूं। तो आप जब इंडिया शिफ्ट होगे तो आप अपना अब्रॉड से क्या करोगे, घर का अवन हो गया, घर का कंप्यूटर हो गया, घर का जो हाउस होल्ड आइटम्स है वो उठा के इंडिया लेके आओगे। तो इन्होंने बोला कि अगर आप अपना रेजिडेंस इंडिया शिफ्ट कर रहे हो तो जो रूल नंबर थ्री एंड फोर में जो अलाउंस दिया जाता था वो अलाउंस तो आपको अलाउ रहेगा ही, other than that general fee allowance को छोड़ के और अलाउंस आपको फ्री अलाउंस दिया जाएगा, ताकि आप अपना जो घर बाहर छोड़ के उधर से इधर आ रहे हो तो जो personal and house hold items है वो आप अपने साथ ला सको। ठीक है सर, डन है। तो इसमें इन्होंने बोला बेस्ड ऑन your duration कि कितना साल आप या कितने महीने आप इंडिया के बाहर रह के आए हो उस पर डिपेंड होते हुए ये बोल रहे हैं कि हम आपको बोलेंगे कितना आपको एडिशनल अलाउंस दे दिया जाएगा, फ्री अलाउंस दे दिया जाएगा। जो रूल नंबर थ्री एंड फोर का फिफ्टी थाउजेंड फिफ्टीन थाउजेंड का अलाउंस था उसको छोड़ दीजिए, उसके अलावा आपको क्योंकि आप अपना रेजिडेंस इंडिया में शिफ्ट कर रहे हो आपको एडिशनल अलाउंस दिया जाएगा। A person who is engaged in profession abroad और is transferring his residence, जो प्रोफेशन के लिए इंडिया के बाहर इंडिया के बाहर कोई प्रोफेशन कर रहा था या अपना और अब अब, अब इंडिया आ रहा है, या फिर आप इंडिया के बाहर कुछ कर रहे थे और आप अपना रेजिडेंस इंडिया में शिफ्ट कर रहे हो, shall on return be allowed to clear in addition to what is allowed under rule number three and four जो रूल नंबर थ्री एंड फोर में जनरल फी अलाउंस था वो तो अलाउड रहेगा ही, उसके साथ ये बोल रहे हैं आर्टिकल्स इन बोनाफाइड बैगेज, जो भी आप जिसके लिए आप ट्रू डिक्लेरेशन देके अपने बैग में लेके आ रहे हो, ये बोल रहे हैं एज पर अपेंडिक्स आपको अलाउड रहेंगे। तो ये बोल रहे हैं अगर आपका stay from three months up to six months था अब्रॉड में, पर्सनल एंड हाउस होल्ड आर्टिकल्स आपको अलाउड रहेंगे other than those mentioned in annexure one and annexure two. Annexure one और एनेक्सचर टू मैंने नीचे दिया है, याद करने की कोई जरूरत नहीं है। ये बोल रहे हैं annexure one and annexure two के आइटम को छोड़ दो, ये annexure one and annexure two के आइटम ये रूल नंबर सिक्स में अलाउ नहीं करेंगे, लेकिन एनेक्सचर थ्री के आइटम अलाउ करेंगे, but including articles mentioned in annexure three. तो आपको सिर्फ एनेक्सचर थ्री याद रखना है, काफी रहेगा। ठीक है सर। एनेक्सचर थ्री क्या बोलता है? वीडियो कैसेट रिकॉर्डर ले आइए, वीडियो कैसेट प्लेयर ले आइए सर, वीडियो टेलीविजन रिसीवर वगैरह ले आइए, ठीक है, कैसेट डिस्क प्लेयर ले आइए, वीडियो वीडियो डिस्क प्लेयर ले आइए, ये रहा वीडियो डिस्क प्लेयर ले आइए सर, म्यूजिक सिस्टम ले आइए इंडिया के बाहर से, air conditioner, microwave oven, word processing machine, fax, portable photocopying machine, photocopying xerox machine जो होते हैं, जो फोटोकॉपिंग मशीन होते हैं, वॉशिंग मशीन, एलपीजी जो गैस स्टव होता है वो ले आइए, personal computer, laptop computer, domestic refrigerator of capacity up to 300 litre और इक्विवेलेंट, ये भी आपको अलाउ किया जाएंगे। ये सारे आइटम आप ला सकते हो अप टू वैल्यू। तो ये बोल रहे हैं पर्सनल एंड हाउस होल्ड आर्टिकल, कौन से आर्टिकल, ये रहे मैंने आर्टिकल्स आपको बता दिए। अप टू कितना ला सकते हो आप, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज के ला सकते हो। एडिशनल जनरल फी अलाउंस जैसा मिल गया आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का। कंडीशन है आप इंडियन पैसेंजर होने चाहिए। ठीक है सर, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, ठीक है। From six months up to one year अगर आप इंडिया के बाहर रह के आए हो तो आपको एक लाख रुपए तक का मिलेगा अलाउंस। ठीक है सर, सेम बाकी सब कुछ सेम है, बस ये बोल रहे हैं personal and house hold effect, जो घरेलू सामान होते हैं, हम घर बार छोड़ के आ रहे हो तो घर का ओवन ले आओगे, स्टव वगैरह ले आओगे, ठीक है, कंप्यूटर वगैरह लेके आओगे, तो ये बोल रहे हैं कि साठ हजार रुपए का अलाउड है अगर आप थ्री टू सिक्स मंथ्स रह के आए हो, six to six months to one year रह के आए हो तो ये बोल रहे हैं एक लाख रुपए का। ठीक है सर। और अगर ये बोल रहे हैं minimum stay of one year during the preceding two years, sir one year का अगर स्टे था तो ये बोल रहे हैं minimum stay of one year in the preceding two year, तो ये बोल रहे हैं इंडियन पैसेंजर टू लाख रुपीस तक अलाउड रहेगा, लेकिन प्रोवाइडेड इंडियन पैसेंजर होना चाहिए। और ये जो कंसेशन है, ये दो लाख रुपए का कंसेशन इन्होंने लास्ट थ्री इयर्स में नहीं लिया है, should not have availed this concession in the preceding three year. ठीक है सर। उसके बाद अगर minimum stay of two years और मोर है, दो साल या दो साल से ज्यादा का है, तो ये बोल रहे हैं ये वैल्यू पांच लाख रुपए हो जाएगा। ठीक है, बट यहाँ पे कंडीशन ये है मिनिमम स्टे आपका दो साल होना चाहिए। ठीक है, और अब अगर आप इंडिया के बाहर रह रहे थे तो इंडिया शॉर्ट विजिट्स में आए होंगे, वो जो शॉर्ट विजिट है उसका टोटल जो शॉर्ट विजिट था उसका total should not have exceeded six month. मतलब दो साल आप इंडिया के बाहर रह के आए हो, लेकिन दो साल में आप आए गए आए गए, इंडिया में आए, घूमने फिरने आए, चले गए, छह महीने से एक्सीड नहीं होना चाहिए। और ये कंसेशन आपने तीन साल में नहीं लिया होना चाहिए, तभी आपको पांच लाख रुपए का एडिशनल फ्री अलाउंस दिया जाएगा। ठीक है सर। सर मिनिमम स्टे दो साल होना चाहिए इंडिया के बाहर। अब समझ लीजिए मैं एक साल ग्यारह महीने में आ गया तो क्या मुझे पांच लाख मिलेगा या दो लाख मिलेगा? सर तब तो मैं दो लाख में आ जाऊंगा। लेकिन आप जाइए एसीडीसी को बोलिए, और एसीडीसी अगर चाहे तो दो महीने तक का डिले, दो महीने तक का शॉर्टफॉल, नॉट डिले, दो महीने तक का शॉर्टफॉल कंडोन कर सकता है। फॉर कंडीशन वन, ये जो आपको मिनिमम दो साल रहना चाहिए तभी आपको पांच लाख मिलेगा, इसको ये बोल रहे हैं कि for condition one, shortfall of two months in stay abroad can be condoned by the deputy और assistant commissioner if early return, आप वापस आ गए हो, क्यों? Because of terminal leave और vacation being availed by the passenger, आप थोड़ा जल्दी छुट्टी लेके आ गए, ठीक है, और any special circumstance for reason to be recorded, कोई भी रीजन के कारण आप अगर इंडिया में जल्दी आ गए हो तो दो महीने तक का, एक साल दस महीने में आ गए तो भी आपको दो साल का बेनिफिट दे दिया जाएगा, पांच लाख रुपए का बेनिफिट दे दिया जाएगा, लेकिन उसके लिए डिले कंडोन करेगा एसीडीसी, ठीक है। और ये जो शॉर्ट विजिट है it should not exceed six month, अगर एक्सीड हो गया सिक्स मंथ तो भी अगर प्रिंसिपल कमिश्नर और कमिश्नर चाहे तो they may condone the short visit in excess of six month in special circumstance. अगर छह महीने से ज्यादा आपका विजिट हो चुका है लास्ट दो साल में, इंडिया आ रहे हो घूमने फिरने के लिए, तो वो बोल रहे हैं कि कोई बात नहीं, वो अगर समझ लीजिए सात महीने आप आ गए थे तो वो बोल रहे हैं कि चल कोई बात नहीं, सात महीने का अगर शॉर्ट विजिट हुआ है तो भी हम मान लेंगे कि ये आदमी दो साल ही इंडिया के बाहर रहा है, उससे पांच लाख का बेनिफिट दे दिया जाएगा, ठीक है सर। और ये जो प्रीसीडिंग थ्री इयर्स में आपने ये बेनिफिट नहीं लेना चाहिए, इसके लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, ठीक है सर, डन है। अब सर एक बार समरी बता दीजिए। देखिए आपको एग्जाम के लिए इतना ही याद रखना है कि सर ये जो एनेक्सर थ्री वाले आइटम है इनको दो तीन बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तीन महीने लेस देन सिक्स मंथ्स साठ हजार रुपया, छह महीने less than twelve months sir एक लाख रुपए, एक साल लेस देन टू ईयर दो लाख रुपए, टू इयर्स और मोर देन टू इयर्स पांच लाख रुपए। सर याद रखिएगा छह महीने इसमें आ जाएगा, यहां लेस देन सिक्स मंथ्स तक रहेगा तो sixty thousand, six months less than twelve month रहेगा तो एक लाख, अगर एक साल लेस देन टू इयर्स तो दो लाख रुपए, और sir more than equal to two years, दो साल या दो साल से ज्यादा तो आपको पांच लाख का बेनिफिट मिलेगा। Sixty thousand, one lakh, two lakh and five lakh. Done sir, ये याद रखेंगे हम। अब इस रिलेटेड एग्जाम में एक क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन भी मैंने यहां दे दिया है, देखिए एक बार देख लीजिए। Varun Goyal, an IT professional and a person of Indian origin, is residing in US for the last 14 months. Sir 14 months India के बाहर रह रहा है वो ऑलरेडी, 14 मंथ्स मतलब यहां आ गया सर, थर्ड वाले में आ गया, दो लाख रुपया तक का मिलेगा।
He wishes to bring a microwave oven used जो personal and household item है, costing approximately 1,85,000 and weighing 15 kg. Sir 1,85,000 अगर है तो मुझे तो 2 लाख तक का मिलेगा, तो ला सकता है, और माइक्रोवेव ओवन यहाँ पे अलाउड है नेक्स्ट 3 में, ठीक है। With him during his permanent return to India. He purchased the oven in US and he has been using in his personal kitchen. ठीक है सर, अब यहाँ बोल रहा है analyze and summarize the related legal provision of the baggage rule and provide him with some advice. Relevant legal provision should form part of your answer. ठीक है सर, पहले आप लॉ लिख दीजिए। मैं हमेशा बच्चों को ये बोलता हूँ, लॉ, ऑब्जर्वेशन एंड कंक्लूजन हमेशा लिख के आइए, एल ओ सी। लॉ क्या लिखोगे कि सर एक बंदा जो इंडिया के बाहर रह रहा था, रेजिडेंस अगर इंडिया में शिफ्ट कर रहा है तो वो अगर इंडिया के बाहर एक साल अप टू 2 इयर्स रहा है, एक साल से लेके 2 साल तक रहा है, मतलब 2 साल से कम, अप टू 2 ईयर लिख के आइएगा, मतलब 2 साल से कम तक अगर आप रहे हो तो सर आपको 2 लाख रुपए का तक का एडिशनल अलाउंस दिया जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखिए सर ये बंदा जो है ये इंडिया के बाहर रह, इंडिया का बंदा है, इंडियन पैसेंजर है और ये इंडिया आ रहा है और ये माइक्रोवेव अवन ला रहा है। Microwave oven is an article which is allowed, ठीक है, एंड हेंस वरुण गोयल जो है वो माइक्रोवेव अवन अपने साथ ला सकता है, ठीक है, प्रोवाइडेड उसने ये कंसेशन पिछले 3 साल में नहीं लिया है, दैट्स ऑल। और सर एग्जाम में आपका आंसर हमेशा लॉ, ऑब्जर्वेशन एंड कंक्लूजन आपको लिख के आना है कि सर लॉ क्या बोलता है, आपका ऑब्जर्वेशन क्या है और कंक्लूजन आपका क्या है, तभी आपको पूरे 3 या 4 मार्क जो भी आंसर के हैं वो मिलेंगे। डन सर, पॉइंट क्लियर है। बस ये एक छोटा सा पॉइंट था relating to transfer of residency जो मैंने समझा दिया। आई होप आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गया होगा। इतना टेंशन मत लेना, बस ये जो पार्ट है ये पार्ट अच्छे से याद करके चले जाना कि सर एनेक्सचर 3 के क्या आइटम्स हैं, एक बार पढ़ लेना। उसके अलावा इतना सा पढ़ लोगे तो बस मस्त है। डन सर, आई होप आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गया हो। और कोई वीडियो हो जिसमें आप, और कोई पॉइंट हो जिसमें आपको डाउट आ रहा हो तो पोस्ट करके कमेंट मुझे जरूर बताइएगा, हो सकेगा तो मैं वीडियो आपके लिए जरूर बनाऊंगा। ऑल द बेस्ट गाइस, पढ़िए और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। Love you all.